हेलो नमस्ते वल्कम तो मैथ अडिक्षिंडर यो वीडियो महामें डिस्कस गरने सहूं निपाल रस्टर बैंक को सहाएक दित्ते अथवा एसिस्टेंट टू को प्रीटेस्ट एक्जैम को लाग ये वता इंपोर्टेंट टॉपिक जसको टाइटल रहे को सहूं मुल्टिपल बेस्ट अन सिंपल इंट्रेस्ट साधरन ब्यास संबंधित मुल्टिपल जोइस्ट गूशन सरु वीडियो एकडम उस्पुल सर और इंट्रेस्टिंग सर एसमा हामी कुन एपनी फॉर्मुला को यूज ना गरेर कसरी क्वेशन सर लाइ सोल्व गरन सकिन सर त्यो टेक्निक स सरु सिंखने सां तसले एंट सम्म यो वीडियो ला है रनु वाला विदा वाला विदाओ वेस्टिंग मुल्टिंग स्थाओड़िट मुल्टिंग नेपालि मुल्टिंग उडिकुणी निशित साधरन ब्यास दर्मा रूपांस हजार एक बर्षपस पसिव पसिट्रीज पाँच हजार साच से हुन्च वने तेही ब्याजदर मा रू आठ हजार को तीन पर्षक ची मिस्रदन कती हुन्च यह आमले निकालने ठीक्छ अफकोर्स यह वाला क्वेशनला फॉर्मला लगारा गर्न शकीन च तरा मयले शुरूबै भने हामी कुणे पनी फॉर्मला को यूज गर्ने वाला चाहे नुवएसमा सो तपाइ केवल कंसेप्ट मा ढयान देनुँ सकसरे यह आशला गर्न शकीन च बिना फॉर्मला सबसे पहला एसली की बंदेश तपाइको 5000 रुपया कती बनी राच 5600 बनी राच कती बर्षमा एक बर्षमा एसको मतलब तपाइको पैसा यो सावा हो यो प्रिंसिपल हो है यो एमाउंट हो एता वाला सावा मिस्रतन ठीक्सा 5000 रुपया 000 बनी तपाइली कती ब्याज पौणधे पौणवब एक दम कमन सेंज किना वणे 5000 रुपया बृद्धी गरने वणila 5000 बवल्ला 5000 बनी तपाइको के हो साधरन ब्याज हो, simple interest हो, कती बढ़स गो, एक बढ़स गो, ठीक, सो इदी 5000 को साधरन ब्याज 600 रुपया होंचा बने, 1000 को साधरन ब्याज कती होला, यो कसले 100 बने के गरने होंचा तबाई जस्ते 5000 लाई, 1000 बनावनों को लागी के गरेगो, आमली, divide by 5 गरेगो, ठीक, 1000 रुपया को साधराण ब्याज रहेश 141 बर्स बुलागी आमले यो भुलन भुए न यो एक बर्स बुकुरा चली रासे यानिर तेस बहे तपाई यानिर 8000 रुपया भनी रासे यो 8000 रुपया को एमांट आमले निकालनुँश पहला हमे 8000 को ब्याज निकाल चों गुणा आठ गर नुगरु राइट जो 140 लाइ तपाई गुणा आठ गर दिनो उन्च यो तपाई को बनी आल्श 80,0,0 14 x 80 is 112 जो 11,20 रुपया भनी रासे यो थीक एक साल को ब्याज जो 8000 रुपया को एक साल को ब्याज उन्च 11,20 ते इस सेम exact interest rate मा तर यानिर तर तीन बर्ष बन्देश तीन बर्ष को बनी रासे यानिर यानिर तर यदी एक साल को ब्याज 11,20 उन्च वन्च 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 तीन बर्ष को ब्याज कती उन्च एंट्टू 3 यो उन्च आमरो 33,60 रुपयाज यो भनेको तबाएको 3 साल को ब्याज वो 8,000 को लागी तर प्रश्णाले तामलाएं मिस्र धन बनी रासे मिस्र धन मा के गरन्दू परसे यो सावा र यो ब्याज जोड़न्दू परसे तबाएले येदी यो दोईटालाई जोड़ दिन्यो बनी कथ यांसर देखे रासे यानिरो यहनुस एगदम क्लियरली एग सिर्मा देखे रासे यो 8 र 3 ग्यार वे याल्यो तेस पसाडी पसाडी तीन से साथी सा यानिरो सो ग्यार तीन जो जीरो एसको मतलब ऑप्शन नंबर एसको राइट आंसर हो साख्यो Question number 2 the end of the 10th year देखाली मा कुने एवटा रकम को साधान ब्यास 5 बर्ष वसी रू 2 से हुने स आगामी 5 बर्ष को लागी येदी सावा तेब्बर गरियो भने 10 बर्ष को अंते मा कुल ब्यास कती हुन स यो आमले निकाले ने ठीक्स सो एसमा तपालाई कुल 10 बर्ष मा कती ब्यास पाइन स बनेर सोधिर आश सो 10 बर्ष लाई तपाई S री छुट्याउनुस सुरू को 5 बर्ष रा तेश्पजी को 5 बर्ष S री छुट्याउनुस है औनी सुरू को 5 बर्ष को ब्यास तो तपालाई दियेगे सह यानिर प्रश्णमा दुईसे हुने वाला सह बनेर सो एसको टेंशन भएना आमलाई सुरुको पास बर्श को ब्यास दुईसे हुनच बनेर यानदेर आमले लेक्यों ठीक्स अब तवाला बनेरा सह योजो next five years तेसपसी को पास बर्श एसमा तपाले येदी सावालाई तीन गुणा बनाई दिनू भए बने अब कुल ब्यास कती हुनच बनेराच सो एरनुस एकदम सजिलो जयानिर येदी हामरो सावा जस्ताको तेस्ते भागो भए सावालाई हामले परिवर्थन न गरेको भए सुरुको पास बर्शमाद 200 रुपया पाइंसा बने तेसपसी को पास बर्शमाद 200 रुपया नहीं मिल थेओ हमलाई ठीक? Change हुन थे न किना मने साधराण ब्यास ते चेंज हू रहना प्रथम बर्शमा जति पाइंसा दोस्रबाबन तेती ने पाएंच, तेस्रबाबन तेती ने पाएंच, सो यो दा सेम चली राण्यों, ठीक, औनी तपाईको टोटल एंसर कती हुन्तियों, दुईसे प्लस दुईसे, चार से हुन्तियों, तारा हमलिक ये गर दियों हंदा हैरी, यो नेक्स्ट फाइव येर को लागी सामालाई तीन गुणा बनाई दियों, रा एवटाकुरा तवाईलिक्की विचार गन्नुपर सहमेशा, सामालाई येदी तीन गुणा बनाईन्च, बनी ब्यास पनी तीन गुणा हुन्च, एसको मतलब, अब तपाईको दुईसे रुप्या ब्यास मिल दाएन, तव अबडेर, दुईसे प्लस छासे, आडसे, मतलब, अप्शन नंबर, बी, एसको राइटा अंसर हुँ, सो हमेशा खायाल गर नो लाई सलाई, येदी हामले प्रिंसिपल, सामालाई, एन गुणा बनाई दियों, तीन गुणा, चार गुणा, पास गुणा, तेसुबै साधाराण ब्यास बनी के हुँँँच, एन गुणा हुँँच, राइता, इंट्रेस्ट रेट चाई, परिवर्तन हुँणू पायान, सदे बरी इंट्रेस्ट रेट चाई, सेम हुँणू पर्ष, औने बल्ला योग कंडिशन साडिस्वाई हुँँच, खिक्सा, Q3, A sum of money becomes 9 times in 20 years, find the 10 times of the rate of interest, कुने सामा 20 बर्ष मा आपनो 9 गुणा हुँच, ब्यास दर को 10 कुणा निकालनू, ओस बने रे बने राज एसले, जुन ब्यास दर हुँच, तेसको 10 गुणा गती हुँच, त्यों आमले निकालने, ठीट, अब ऐस तो टाइप को प्रष्णला अब सावार मिस्र धन बिशको अन्तर कती ज्या एन्णूस का 8,8 रुपयास वागी से न, तो यो 8,8 रुपया बने गों की हो तो बाइगो, ब्यास हो, 7,25 ब्यास हो तो यदी 20 बर्षको साध्रहं ब्याज 800 हुंच और ये तपायले 100 रूपया माननो बाहस बनी एक बर्ष को साधरन ब्याज जती आऊश तेही नहीं तपय को रेट को परसेंट बनी होंच ठीक, यो कुरा एकदम इंपोर्टेंट हो तरह यो कुन बेला लागोंच जबा हामी सावा लाई 100 रुपया मांचों या 500,000, 22 बुची हो दैन यदी सावा 100 हो बने एक बर्ष को ब्याज जती निशःकी साव तेही ने ये या 105 परसेंट बनी होंच तो 40 रुपया बने खै 40 % होंच यानीर यो यो हो एक बर्ष को ब्याज को दर तरह हाम्लाई 100 राहा यानीर यानी यानिर यानीर capturing 10 गुना सोधिएश सो 40% को 10 गुना करियों चार सेब परसेंट सो इसको मतला option number C इसको right answer हो question number 4 a sum becomes 6-fold 6-fold बननाली 6 times बनना होजीगो at 5% per annum at what rate the sum becomes 12-fold येदी 5 प्रतिशत ब्यास दर्मा तब एको कुने पनी येवटा रकम या सावा 6 गुना होँचा बने कती ब्यास दर्मा त्यों 12 गुना होला धेरेको दिमाख मा क्या होसा unitary method हाई ना येसरी सोच सने रोस 6 गुना उनको लागी ब्यास दर 5 प्रतिशत हो बने 12 गुना उनको लागी येदा डबल बहाले हो 5 पर्सेंट को डबल करिए होँचा 10 पर्सेंट सो सीधा सीधा 10 पर्सेंट मा ठीक आंचन रोगाडी बोडशन गर आयरा था होंचे की येदा गल्दी वायाले येसरी रिस्क नल्ली नो अला येसको शोटकाट पॉर्मला पनी होँचा तरव मत बिना फॉर्मला गरने मुखर माज़ा अब यानिर आमला है सम दीए कूचा न? मतलब सामा दीए कूचा न? त्यसले हामे के गर देशा होँ प्रिंसीपल लाइं हूंडरेड मानि रासों येसरी हूंडरेड दिमाख मा मानि बिनीए होँचा अन यह 100 बढ़े र कती भाई राच आपनो 6 गुना 6 ताइम्स एसको मतलब हमेशा एमाउंट हुँँच मिस्र धन सो पहिलो केस माँ यह बढ़े आमरो 6 कती ले बढ़े र कती ले बढ़े पांस ले बढ़े 500 ले बढ़े ठीक यह 500 की हुँचे आमरो साधराण ब्याज इंट्रेस्ट हुच तर एसलाइग एक बर्स गुन न बनननो अला किनमनी यानिर समय दिये कुश है न अब यह 100 देकी 6 हु ठीक्सा सो समय संग आमलाई सरोगार भयना समय दूइटे केस मा यह बढ़े निशा कॉंस्टेंट सही तर सो यह 500 सिंपल इंट्रेस्ट को लागी रेट कथी सामय संगा 5% ठीक्सा मै यह लिगी राजू 5 परसेंटेज रेट मा हामले 500 रुपया कमायों अब अत्पाहलाई सेकेंड केस मा पंदेशा 12 बुना हुना को लागी रेट कथी उनु परला सो सामता यह रोनियो प्रिंसिपल सही हुनियो तर अब आमले सला कथी बनावनुसा 12 बुना मतलब 12 से बनावनुसा कथी ले बड़ी रासे अनुसता सही देखी 12 से मतलब 11 से ले बड़ी की बड़े न 11 से ले बड़्यो यो तपाहे को सिंपल इंट्रेस्ट हो सो अब इसला एसरी बुजनुस रेट 5 परसेंटेज हुने बेलामा तपाईको ब्याज 500 थियो बने अब 1100 ब्याज हुना को लागी रेट को थियो नू बरला एकदम सजीलो 11% खतम 500 लागी 5% तेसबई 1100 लागी 11% simple तो option number D right answer खतम यूनिटर मेठ़ड पन लगावनों सखीन स 500 लागी 5% ब्याज तेसबई 100 लागी एक परसेंटेज ब्याज 30 साइड मा 5 ले भाग गर देको औनी 1100 लागी एक परसेंटेज इन्टु 11 मतलब 11 परसेंटेज ब्याज सब क्योँ एक चुटी अजय यहनूस बुजय दिन्च यहनूस सुर्मा आमले principle 100 मान्यों पहलो केस मा 6 fold बनी राश 6 गुना सो 100 को 6 गुना कती हुँँँच 6 से योबनेको एमाउंट हुँँच यो दुड़ेटा 20 को अंतर कती हो 500 रए S को लागी फर्स्ट केस मा आमलाई 22 कती दियेगुँच 5 परसेंट सो 5 परसेंट हैस का हैसा आबले 500 रुपय आमले कमायों कती समय लागे वेसमा त्योसंग आमलाई सरोकार बहायन अब आमलाई पंदेच यहले कि सावा यही सावा लाई तपाईले 12 गुणा बनावनुच 12 गुणा मतला 12 से बनावनुच बनी ब्यास कती वो 11 से सो 500 को लागी रेट 5 परसेंट हुँच 11 से को लागी रेट कती उनुपरला 11 परसेंट सौक्यों common sense ठीक यस्तो टाइपको प्रश्नको लागी कुणे कुणे किताब मा फॉर्मला पनी बनाई दिये कुणच तपाईगो यसतो टाइपको फॉर्मला बनाई दिये कुणच r2 by r1 बरावर m-1 अपन n-1 यसरी बनाई दिये कुणच यसको टाइपको r2 r1 बनाई रेट अप इंट्रेस्ट हो यो m रा n को मतलब यो जुन दिये कुणच सतबालाई 100 गुणा 12 गुणा इनियरू ठीक r2 बननाले जुन आमले निकालनो पड़ने ब्यास कोता यो 12 गुणा बनाउनो को लागी कथी इंट्रेस्ट रेट उनो परलावने रसोधिराज so r2 आमलाई थासाई न r1 बनेगो सुरूको इंट्रेस्ट रेट कदीज 5% आमले 5 लेकनियो यानिर तेस पसाड़ी m m यो r2 संग संबंधितो m r1 संग संबंधितो n so यो प्रश्ण मात पाईले m को ठाउमा राकनियो 12 12 गुना जुम भनिराज तेसको यो बार राकनो पर सामले 12-1 और डिवाइड बाई n को ठाउमा तपाईले राकनियो यो छो ठीप तस 6-1 तो यो बयालच आमरो r2 by 5 is equal to 11 by 5 होंज पाउस पाउस काट्यो कोठी आयो 11-11 मतलब 11% एंसर सक्यो यसरी करनना सक्हिंजा तर अम्मा रिकमेंड गर्शू तपाई यो तरीगा सिक्मिस थिक्सा अलिकती तपाईगो दिमाग बाड़ साइद question no.5 a certain sum of money amounts to Rs.720 in 2 years and Rs.870 in 4.5 years find the sum and the rate of interest भाजे रासे इसली कुने योटा रकम चा आमला थासे न त्यो 2 बर्शमा बड़ेरा तपाईगो 620 वहालियो र 445 बर्शमा बड़ेरा त्यो 870 वहालियो बने त्यो रकम कती वहला र ब्यासको दर कती वहला यो आमले निकालने ठीक्सा एसरे लेकनूंसे यानूस सिधा-सिधा 2 साल को अमाउंट तपाला कथी दियेगूस 620 और 4.5 साल को अमाउंट तपाला कथी दियेगूस 870 तो ये दी हामले यो ठूला बड़े श्यानों गटाई इती हो बने कती यांवस है यो? आउसे यांवसे यांवसे नू? आउसे नू? 4.5 बड़े दुई घटाया पची डाई साल सो डाई साल को तपाई को यहां निरो रकम निसकी राच 870 बड़े पनी यो 6 से 20 गटश सो ये सको एंसर आयाल सामरू डेर से 150 आउस यह 150 बने को के होता पाईको? यह 150 बने को डाई साल को ब्याज हो ठीक? यह कुरा इंपोर्टेंट हो जब पनी आमी एसतो सिचिवीशन मा एवटा एमांट वोट औरको एमांट घटायार डिफ्रेंस निकालचों यह डिफ्रेंस बने को हमेशा यो समयसांग सम्मंदित क्यून्चा? सादरान ब्याज हो इंचा जो डाई बर्सा को सादरान ब्याज COP घड़ से यह 1 को सादरान ब्याज COP और इसला है इसले सिंपलिप्लिपा स्वाइ गरने को अनी दिबाइदए यह 2.5 यो 2.5 पंको यह यह इसले अकाटने 6 पटक 6 गुणा 10 गरने बने 60 जो एसको मतलब 1 साल को साधरन ब्याज 60 रहेच तर या निर कुराच वली रहाच दुई साल र 4 साल को तबाई कुणी एवडा लियालनु सामिया निर दुई साल लाई लियाल चो एस वड़न निकालना सकिन च सो एक साल को साधरन ब्याज 60 रुपया हो बनी दुई साल को साधरन ब्याज कती हुँझे तबाईको एक से बीस साधरन ब्याज गुणा दुई गर दिने हो बनी एक से बीस यो साधरन ब्याज गो दुई साल को तेसे बए सावा कथी बद, सावा निकालनों परेवनी कसर निकालनी, दुई साल को एमाउंट वड़, जो यो 620 रुपया हो, दुई साल को एमाउंट वड़, यो दुई साल को साधन ब्याज घटाई दिने होंच, सो एस वड़ तपायको आयो, 600 बने रठी, 600 रुपया तपा और ऐर बीम दे, कुणि एक होना सक्षा, तेवो डिसायर घट गर सावा रेटले, फाएनल आमी रेट कसर निकालना सक्षा, रेट निकालना गो लागी, सिम्पल तरिका, रेट हमेशा निकालनी सावा को आधारमा, सो सावा आय को शामीसंग, 60 यो तलरा राहिम आमले, रयान हमेशा एक बर्सको ब्याज राखींच, दूई तीन बर्सको राखी देना एक बर्सको ब्याज, त्यो कदियो 30 रुपया, अल्रेडी सामिसंग, 60, अनि गुणा सहय गर दिन्यों, देखिराज आई न, कदियो 10 परसेंटेज आऊच, सु अप्शन नम्बर एसको राइट आंसर Q6, A sum of money becomes 3 times of itself in 40 years, find the rate of simple interest, अब अल्यों दिमाख लगाओने सिखनो एसमा, कशरी करणू पूर से एसमा, एसमा ना हमलाई सामा थासे, ना हमलाई amount थासे, केपन थासे न, केवले एत्ती बनी राखा कि कुणे पनी सामा 40 वर्समा आपनो 3 गुणा हुंच, सो तब एले सामा जे माने बनीबो, सो आमे प्रिंसिपल मानी राशों साय, अनी यो बडेर कती बही राशा, 3 गुणा पन्देश, 3 गुणा को मतलग 3 से, यो बनीको मिस्ट दन, एमाउंट हुंचा मेशा, कती बही यो दुटा को डिफरेंस, दुईसे को डिफरेंस बठी, दुईसे रुपय साधराण ब्याज कती हुंचा, 242 बराबर 5 रुपया, अगी ने मेली के समझायाता पायालाई, यदी प्रिंसिपल साय माननो भासा बने, एक बर्सको साधराण ब्याज जती आउसा, तेही ने तबाई को क्योंचा, रेट परसेंट हुंचा, सो 5 परसेंट बनीको क्योंचा, रेट परसेंटेज, सो खतम अप्शन अमबर, बी एसको राइट हैंसर, मजा आए रहाचनी आईना, बीना फॉर्मला गरना सकेंचा, का फॉर्मला को जन्जट मा परने, उनना दा सिंपल इंटर्स को फॉर्मला के जर एकदम सजिलो सा, PTR by 100, डेफिनेटली त्यो फॉर्मल लगायर, सोब क्वेशन करने सकेंचा, तर कीना लगाऊने, मेरो बना यह कीना लगाऊने, जब आमे बीना फॉर्मला लगायर, गरना सक्षांँ, ये सरी, कॉमन सेंस को आधार मा, ठीक, सिंपनूस, नायान्या कुरा सिंपनूस, और बल्ला तबला मातमेटिक्स मा, अलग कि इसमको रुमांस मिलने साइःता. Q7. The difference between the simple interest received from two different sources on rupees 1500 for three years is rupees 13.50. The difference between their rates of interest is यदी रू 3.506 बनी ब्याजदर हरू 20 को अंतर कतियुंच युआ आमले निकलने ठीक्सा पहले आतम अतम बाला क्वेशन बुजाई दिन्सु तब आले क्ये गरनने भास हो नहीं दू यवटा अलग अलग ठाव मा 25 सॉय रूप्या, 25 सॉय रूपया लगानी गरने भास हो,सय थीक्सा 55 सॉय को समय पनी स्सेम हो 3 सह क防 अब यह पहलो ठावं को ब्याजदर आमला था वाँ आर वन बनो दोसरो ठाओं को ब्याज दरबन थावाए नाम लाए आठू बनों सो अब तपाई यो तीनो डागो हैल्प ले P पनिश, T पनिश, R पनिश, S वड़ तपाई साधराण ब्याज निकालन सक्नोंच S वड़ पनि आमी साधराण ब्याज निकालन सक्सों र अंतिम मा यो दू योटा साधराण ब्याज ब्याज बिसको अंतर कती देहा परेव 13.50 पैसा तेसब बतावनुस यो दू योटा रेट बिसको अंतर कती हुँँश अब नेड़ सोधिरा से ठीक सा प्रशन बुजायागो माईले सॉल्व गरने स्टाट गरेगो साईन अवयले अब आमीं गरसों यो अब सीचुएशन अब साल्व गरने स्लाई कस्री गरने सो पहला सीचुएशन बुजनूस दूइटै केसमा केस हा प्रिंसिपल सेम सा समय सेम सा यो दू योड़ा सेम सा वने अब खाली रेटले मात्र डिसाइड करने हो तपाएको आंसर ठीक सो यह सिरु बुजनूस जुनत पाला यो तेरो पॉइंट पांच जिरो वनेर डिफ्रेंस दीएगुसा दू योड़ा साधरन भ्याज बीसको यो कती बर्षको डिफ्रेंस हो तीन बर्षको होगे आई न या निर्दीरास है नो तीन बर्षको सो तीन बर्षको डिफ्रेंस डिफ्रेंस अई सो तीन बर्षको अंतर येदी तेरो पॉइंट पांच जिरो होंच बने एक बर्ष को अंतर कती हुँँच एक बर्ष मा इने औरो बीस को ब्यास को अंतर कती हुँच तेरो पोईंट पाँच जिरो डिवाइड़ बाइ तीम यूँआ सामरो चार रुबया पशाज पैस साडे चार रुपया को अंतर हुँच यह दुट्यागो 20 मां एक बर्ष मां है रह एक बर्ष को अंतर निकाली सके कुछी अब आमी निकालना सक्षों रेट और बीस को डिफ्रेंस R1-R2 यह R2-R1 J लेकनू इसके परक परदन है यह रेट और बीस को अंतर निकालने तरिकाऊंच जुन यह डिफरेंस आया गोस पहिलात्यो लेकनी रह हमेशा यहलाए भाग गरनू परच प्रिंसिपल ले कदि दिएको च प्रिंसिपल 15 30000 लेकनू अलाए त 15 साय बनेर लेकनी 1500 प्रिंसिपल लेकनू उन्छ रह यह बयाल साय आमरो 4.50 x 100 बनेगो कदी बैयाल से यो 45 से औन इट डिवाइड मामिसंगा सली रास 15 से सो अब एसलाइज सिंप्लिफाइग गर दाइड़ से ले 3 पड़क काटने रड़ से ले 10 पड़क काटने 3 x 10 को मतलब 0.3 एसको मतलब 0.3 परसेंट येस तपाइगो बैयाल से रो option number c कथम एक चोडी अचा बुजाइद ये नुस कसरी करिए आमली 3 बरसे को दिफ्रेंस 1.5 रुपया एक बरसे को दिफ्रेंस कती होंच 1.5 x 3.5 x 3.5 औन ए रेट को दिफ्रेंस कसर निकालने यो जन एक बरसे को दिफ्रेंस आयाको सा येला है माती लेकने डिवाइद गर दायरी यो प्रिंसिपल ले दिवाइद होंच जो ये 1500 दिएको सा क्योवल एक चोडी लेकनो आला तो 15 प्लस 15 गरे रो लेकने येना क्योवल पंदर से लेकने अनी इन 200 गरे रो दिनस जोदिया हो सा थी परसेंटेज तबाइगो आएँ सारो सार्क्योव क्वेश्चिन नम्बर एट और सम्वास पूट एट सिंपल इंट्रेस्ट अट असर्टेन रेट एट एट परसेंट हायर रेट इट वूद हाव फेस्ट रूपीश सिक्संडेड मोर वाट वस दे सम्वेश्चिन एगदम राम्रो कुईशन कुने योटा रकम लाए निशित व्यास दर्मा दस परसकुल आगी राखेएको चा येदी 5 प्रतिशत बड़ी व्यास दर्मा राखेको भए रू 6 बड़ी प्यास पाइन ठीओ बने त्यो रकम कती होला बनेर सुदिरास इसले अब एसला आमी देरे तरीका लिए गरना सक्सा एक तरीका युँँशा पहलो मैथरेसको एस तो होना सक्सा यानी रहनुश जसेत भाई को यान रिक्षे पंदेस बंदारी शुरूमा जती व्यास दर रहेको अला अब आमला एता धी एको साय ना तर शुरूमा जती ब्यास दर रहे को थियो, त्यों बंदा यदि 5 प्रतिशत बड़ी ब्यास दर रहे को बहे, आमी 10 बर्षा मा के करना सक्तियों? 60 ब्याब बड़ी ब्यास कमाऊना सक्तियों वनेरो परस्नली बने रहाँ से, ठीक? तर यदि ब्यास को ब्यास दर रहे, ठीक? ब्यास कमाऊना सक्तियों, तर रहे को ब्यास कमाऊना सक्तियों? 5 गर दिन्यों, सीधा सीधा, यो समय multiplied by यो बड़े को ब्यास दर, 50 परसेंटेज बड़ी ब्यास कमाऊना सक्तियों, रहे ये 50 परसेंटेज को भेल्यू तपायलाई दियों से, 600 रुपया, ठीक? सो 50 परसेंटेज बनेको येदी 600 होंचे बने, 100 परसेंटेज बनेको कती होचा? के बहा यो? इन्टु टू, एस बहाए 600 गुणाद्वी बराबर 12 से यो तबायको प्रिंसिपल हो, ओप्शन नंबर A, राइट आंसर, खतम अब और को मैथ़ड येर नूसे यानिर, मैथ़ड टू, एस बढ़ा एसर बुजनूस, येदी 100 रुपया आमर प्रिंसिपल भागो भाए, 5 प्रतिशत ले ब्यास को दर बढ़ाईतीने हो बने, एसको अर्था होंचा, महरेक बर्सा, 5 रुपया बढ़ी पाउँ थे पहला येदी यानिर, आट पर्सेंटेज ले बढ़ा इदे को बढ़ा, मा आट रुपया बेसी पाउँ थे, येस रिसोस नियो तो पाईले, ठीक, सो येदी महले प्रिंसिपल लाए 100 रुपया माने बने, ये बढ़े को ब्यास दर जती स, 5 प्रतिशत, सो 5 पर्सेंटेज अब 100 न येसको मतलब, हामले यो 15 लाए 100 बनावर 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 एक्जाम मा खूब काम लागशने तो एस्ता ट्रिक सरू सुरुमा बुजन अलिगती गार आहुना सक्षा किनवने आमरो बानी फोर्मूला मा बसे गुणज तर तेह कुरा तपाइले के गरनेव छोड़दे जानेव बिस्तारे जाहा समझ मा आवदेन एक चोड़ी वीडियो रोकनूस थोड़ा रिवाइन गरनूस फेरी एरनूस कहा निरा मईले सपोज गरे कसरे मईले तेसला है समझाये एक्स्प्लेन गरे और इता पाइ एक्जाक्ली तेह टाइप कु क्वेशन मा दिमाख लगावना सकनूस एवडा दुएडा क्वेशन आपे बनायर प्राक्टिस गरे बनेवाँ जा केज हैना नतर पाइ गुगल सर्स करनू अला एस तो टाइप कु क्वेशन सरु तमाम बेटनूस टेसलाइ डाउनलोड गरनूस प्रैक्टिस गरनूस जसरी होंच आपनोई स्पीड लाइ इंप्रूब गर्दे जाने वामले विद्ध Q9. Find the interest on Rs.600 for 2 years at the rate of 3 पाइशा per रूपी every 2 months तो एसले के बंदेशा बंदायरी Q9. 3 पाइशा प्रती रूपया प्रतेक 2 मैना ब्यास को दरले Q9. 600 रूपया को ब्यास कती होंच 2 पर्षको यहामले निकलले ठीक्स? तेरेलाई यो भासा भूशन अली कती गार होंच ते बेर मेले युक्वेशन यानिरे इंप्लोड करे एक्जाम मा आऊनो सक्से इवड़ा इंपोर्टेंट बहा है इस तो टाक को लैंग्वेश आया बने तब आ एसरे ने गरनो अला अब जरुरी सहने कि एक्जाम मा तीन पाइशा प्रती रूपया प्रती दुई मैना ने लेहेको अला प्रती दुई रूपया प्रती तीन मैना जे लेहेवानी सेम मैथळ हुँ मैथड बुझनाँ सतावाई सबसे पहला जुनियों पैशा दीएकोँछों पहला यह लेहनो तीन अनि तेसको छेव मा के लेहाँ यानिरा पर रुपी लेहाँ चो एक रुपया सहोने यो रुपया लाए बनी पैसामा कन्वर्ड गरेर लेखनुस ठीक सो पहला तीन भाग मास सहे अन यानिर बनी रास एवरी टू मन्स मतलब जुन यो ब्यास को दर हो तीन बाइस सहे यो मने को दुई महिना को लागियो सो दुई महिना लाए येसके अगाड लेखनुस यो मन मने सोस ने कुरा है न कौन्सा त्यानिर तपाईको स्टेप बाइस स्टेप देखावनु करसर आमले सो दुई महिना को तपाईको तीन बाइस सहे हो ब्यास को दर तर ब्यास को दर हमेशा बर्समा ना पिनच यू बरसमा कति महिना हुँँछ? 12 महिना 2 महिना को 3200 हो बने 12 महिना को कति हुँँछ? अब यह निकलनों परे आमले 2 वटा 12 कस्रिब हुँँछ? इन्टू 6 गरे रा प्लस 10 मनने आए नहीदा गुणा मा बननूस या भाग मा बननूस સો એનુગ હોંરે એનીરો , તેસોવે તમાઈય કે ગરનોંંંંંંંંંંંંંંંંં તેન્ બાઈશે लाए इन्टु 6 गरना हुँज, ठीक, दुएटे साइड मा इन्टु 6 गरने हुँज, सो यो कदिवा आमरो 18 by 27, 18 by 27 नाली कदि हुँँच, 18 percentage हुँच हुँच, इसको मतलब, एक बर्ष को ब्याज दर कदि रहेच, 18 अथवा, एक बर्ष मा हामी, 18 प्रतिशत साधरन ब्याज पाउश हुँच, तर यहां तो कुरा, दुए बर्ष से चोले हुच, एक बर्ष मा 18 पर्ष मा मिलच, बने दुए बर्ष मा कदि मिलच, 18 इंटू 2, 36%, यहां आमली कमायको टोडल ब्याज हुच, तर आम लाइतो रुपया मा साइज हुच, ते सोबए 36% निकाल नियो आमली 600, 36% अफ 6 से निकाल दिन्यों आमली सिरा सिदा एंसर है आलश हुच, अब यह पर्सेंटेज हटाइ दिनूस, यह दुए दाजीर हटाइ दिनूस, 36 गुणा सह गर्नियों, दुए से सोर देखिरास, तो आप्ष नमबर बी एस पर राइट आंसर हुच, Q10, The Simple Interest at X% यह रेट हो, For X years यह टाइम हो, Will be Rs.x, यह साधरन ब्याज, Simple Interest will be Rs.x, On a sum of, मतलब principle कती हुच, Principle कती भयो भने, X प्रतिशत का दरले, X बर्समा, साधरन ब्याज पनी, X हुच भने रो सुधिराज, Principle निकालनो जा आमले, So formula हुच, I into 100 divided by TR, T, यह री गर्ना सकिंच, X in my L, So, यह सीथाश्टा पैल से यहाने, I go harm अधावाँ अब राग्डिने, X, And 100 अधावत यह, TR, T go harm अपनी X, Rate go harm अपनी X, X काट्च, 100 by X पोचिराज, Option number B S को राइट यहान सरू, KASASS मा तेस्त दिमागला वाँ पढ़नी केए थियाना, So, अधावाँ इधी डारेक्ली यह लेकना गार होंसा भने, जुन तपावाँ इजी लाक्सा फ़ाम तेही रूप मा लेकना साध्रान ब्यास पर आवग, P, T, R by 100 लेकना सपनाँज, S कोट हावमा मेन गुरा X राखनू पोरियो, Time पनी X राखनू पोरियो, पर तलो पट्टी 100 अन्यास बटता बाले, प्रिंसिपल को लागे सिंप्लिफाई करन्यों, जो त्या आउसात्यों एंसर हुंच, 100 by X, एंसर निकालना सखेंचे इसको, ठीक्सा? Question number 11, In what time a sum of money becomes four times of itself at 15% per annum simple interest, in what time समय हमले निकालने? सो कती समय मा कुने पनी रकम या सावा आपनो चार गुणा भयालच, यदी interest rate 15% पर annum हो बने, ठीक्सा? चोबबर बनी राजनी आनिरो अब यो प्रश्ण मा हमलाई सामा पन दीएको शायना, एमांट पन दीएको शायना, केवल एत्ती बनी राजा, सामा बढ़ेर आपनो चार गुणा होंच, 15% को दरले, सो तपाई के गरनूस, प्रिंसीपल लाई शुरूमा सपोज गरनूस, अनि यसली के बन्देश, ब्यास को दर 15% हो, यसको मतलब होंच, तपाई एक बर्षमा, कती ब्यास पाउन होंच, साधरन ब्यास कती मिलच, 15% निकालने बनी 15 रुपया, और 100 प्लस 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 गरने बनी 115 रुपया शाय, मिस्र धन होंच, सामा येरी 100 रुपया हो बनी, एक बर्षमा तपाई ब्यास पाउन होंच, 15 रुपया कसरी 15 रुपया 15% रुपया हो, अब आमलाए प्रश्णाली बन देश, कती समयमा, यो सामा, आपनो 4 पुना होंच, सो 100 रुपया होंच, कती बनाउन होंच, यो बनेको एमांट हो, सो यो दुड़ाब इसको डिफ्रेंस कदी बहुत, 300 रुपया को डिफ्रेंस बह, यो बनेको ब्यास बह, ठीक, सो अब एकदम सजिलोंब याले एरनस, यहती एक साल मा 15 रुपया ब्यास पाउनच बनी, 300 रुपया ब्यास पाउनवोंगो लागी, 3 times of itself in 5 years at certain rate of simple interest in how many years will it become 9 times of itself at the same rate बनी राज़ so कुने रकम एवटा निशिस साधन ब्यास दर्मा 5 बर्समा आफनो 3 गुना हुँच बने सोही दर्मा आफनो 9 गुना हुँच पथी समय लागला यो हमली निकलने ठीक so फेर ही ते ही कुरा हमली आज मैक्सिमाम ये टेक्निक वड़ा सॉल्म गरेगा शों प्रिंसिपल सहय माननूस पहलो केस मा येस लेके बनी राज़ 5 बर्समा तीन गुना हुँच तो 5 बर्समा 5 बर्समा तीन गुना हुँच मतलब 3 से ब योबने को तबाएका अमाउंट हो कथी ले बड़ी दुईसे ले बड़ी के बड़े ना सो 5 बर्समा तबाएको दुईसे ले बड़ी राज़ा मतलब 5 बर्सको साधरान ब्यास दुईसे हो सो येदी 5 बर्सको साधरान ब्यास दुईसे होंच बने एक बर्सको साधरान ब्यास कथी होंच दुई से बाइपास करती नी हो बनी बची 40 रुपया होसा सो रेट अप इंट्रेस्ट हो 40 परसेंट मनेर बुज़नुस 40 प्रतिशत ब्यास को दर बवयस्मा या 40 रुपीज बननुस 40 परसेंट मननुस कुरायोटी हो आमले P 100 मानेगा सो अब के गरनुसा आमले 100 ही ब्यास दर मा मतलब यही 40 परसेंट का दर ले 9 गुना हुना कती समय लागला बनी दाच सो सय को 9 गुना कती हुँँच 9 सय हुँच सो यानि रेटनुस योद वीडा 20 को डिफरेंस कती बह 8 से बगे बहना 8 से को डिफरेंस बह 407.51,8 लाग सो यो वीडियो हेरी सagए पची है न मत पालाक सोजिस्ट करजू यो क्वेशन इरोокой 9 हेरीकान retrouve गार्ने ट्राइ करणारो आफ़ेज तया आऊंच कदी तबाईले बुजनुब र एक्जाम मा एस्तो कुईशन आयावने जट्टा तबाई दिमाख लगाउना सपन होन्छागी नाई ठीक सा? रामसंगर नोलाईद Question number 13 If the simple interest on a certain sum of money for two years is one-fifth of the principle The rate of interest is यदी दुई बर्षामा कुणे रकम को साधरन ब्याज सामा को 1 by 5 होन्चा बने ब्याज दर कती होला बनेर सुधिराज ठीक? एक सिन्गो काम होयो यदी तबाईले 1-5 लाई ध्यान देर एरदू बएवने एक सिन्मा सक्केंच 1-5 बनेको कती होन्च? 20% होन्च कसरी? 1 by 5 इंटू 100 गर्रा निकालन सक्केंच 20% बने रहा होसा यारन एकदम सजीलो बहा होता दुई बर्षामा तबाईको ब्याज भननेकुरा सामा को 1-5 होन्च 1-5 बननाली 20% होन्च यो बनेको के हो बननारी? दुई बर्षाको ब्याज 2 बर्षाको ब्याज होन्च सो 2 बर्षाको ब्याज येदी 20% होन्च बने 1 बर्षाको ब्याज कती होन्च? 1 बर्षाको ब्याज होन्च 10% कदम एंचर? option नमबर 1 देरे ही जनो आप इसलाई 20 मानेर गर्चन के? त्यो आली ठीक भएने गर्नूस गरना ता की न अन्न सबनु आई ना कोथी पो तरीगा आउंचान कोई एसरी गरजायनूस प्रिंसिपल लाई X माने साधान ब्यास बने को एसको एक बाई पास उन्छा तेसले X बाई पास माने और तेस पसादी समय आमलाई दिये को सर T बराबर 2 माने प्रिंसिपल लाई 100 माने आमली प्रिंसिपल लाई 100 माने भजी तपा एको दुई साल को दुई साल को साधन ब्यास कति 100 यानीर 115 बने भणा राश 150 कसको प्रिंसिपल को सो प्रिंसिपल यदि 100 हो बने इहक बाई 500 कति होंच 100 को एक बाई 5 हामले निकालने भणne 20 रूबया एसको मतलब 2 Cyberpunk को साधने भ्यास कति आया राच तवहेको 20 रूबया हांजा करत हैं हांजा कielle 14. A sum of rupees 2200 becomes rupees 2652 in 3 years at simple interest. If the interest rate is decreased by 1% then what is the new amount? कुने ब्याजदर मा तीन बर्षा मा रो 22 से बाड़ेर रो 21 से बावन्न हुंच यदी ब्याजदर एक पर्तिशतले कम गरियो बने सप ओस यदी ब्याजदर मा तीन बर्षा मा 10 से बाड़ेर रो 21 से बावने बिल्गुल तहीं लोजितिक लगाऊनों ने एक सिनमा स्वाल बायाल सइए सबोस यदि प्रिंसिपल सभाख वहे प्रिंसिपल सभाख वहे तब आईको एक प्रतिशर ले ब्यासदर कम गर दीने होपनी एसको मतलब होंथे हो हर एक परसा हामी एक रुपया कम पाऊंधे हो एक रुपया कम ठीक एसरे लेगी राज़ो पाऊंधे हो एक परसेंट ले गटाओनों को मतलब क्यो एक रुपया कम पाऊंधे हो यदि पास परसेंट ले गटाया गवाए पास रुपया कम पाऊंधे हो 10 percentage ले बढ़ाया गोगए 10 रुपया बेसी पाँ थे हूँ ठीक हर एक बर्स येस तो हुन थे हो तरह यानिर कुरा कती बर्स को सली रास तीन बर्स को सो एक बर्समा एक रुपया काम हुन थे हो बने तीन बर्समा तब एक टोटल कती काम बयाल थे हो आमरो तेसबय तब आएको 22 से बनावन पर एस लाइग 22 से बनावन पर एवनी के गर देशों आमी इन्टू 22 गर देशों सो तीन लाइबनी इन्टू 22 कर नियो बनी 660 रुपया तब आएको काम बयाल थे हो ठीक सो एकनोस पहला को एमाउंट कती सामी संगा 26 से बनावन पहला को एमाउंट हो बनी अब नया एमाउंट कती हुँँँच योगंदा 660 रुपया कम माइनस 66 गर दिन्यो सो बारा वटा 6 गटियो चा चाओदा वटा 6 गटियो 8 औन योग हो पच्चिस पच्चिस से च्यासी आई राजा मतम अप्षन आमबरे एस कुरा एटान सर्फ हो एक चोडियो जायरनूस कसर गरे मेसले आमलाई मेन कुरा एसमा याद रागनूस डिक्रीज बाई 1 परसेंट बने रहा ठीक डिक्रीज बाई 1 परसेंट को मतलब येदी आमले प्रिंजिबल सह माने वह बने एसमा पहले को बहन्दा एक रुपया कॉम ब्याज बाई शा एक रुपया कम। ठीक, किनलों सोर ांवनि तियुला हुए श На मिपेंदे गति जो सहा हुए ऐख दो हामी 26 से 22 रुपया कमाई रहा थे हो गोनी अब हामी क्ये पाउंसों यो गन्दा 60 काम सो 26 से 22 वड़ा 60 रुपया तो एको अंसर हुंसर रही तर ओके यो वीडियो को लास्ट क्वेशन क्वेशन नूम्बर 15 A sum of रुपीज 5,000 is lent out into two parts the first part at 4% per annum and the second part at 5% per annum if the total interest received after two years is rupees 440 find the sum lent at 4% and 5% नेपाली माई स्कोर था रुप पांस अजार लाए दुई भाग लाए र सापती दी एको स एवडा भाग 4 प्रतिशत मा र और को भाग 5 प्रतिशत साधरन ब्याज दर्मा दुई बर्स पसे येदी कुल ब्याज रू 444 पाईयो भने 4% र 5% मा सापती दी एको भाग को र कम कती-कती होला यो हमलीन निकालनी ठीक्सा अब एसलाइ दुई तरिकाली गरना सकीन सा एवडाउंसा आंसर अप्षन को यूज गरे र और कोंसा एत्तिगे मैथर्ट फॉलो गरे र आई पहला क्वेशन गुजी आलनूस एसली की बन सा तबा एससंगा टोटल 5,000 रुपया थियो एसको तबाएले दुई भाग लगाउंड भास दुई जना बेक्ति लाई सापट्टी दिनू भास पहलो भाग दोस्रो भाग यो दुई टे भाग लाई जोडे र 5,000 औनी यो पहलो भाग को ब्यास दर भनी हो 4 परसेंट हो दोस्रो भाग को ब्यास दर 5 15 परसेंट हो र 2 बर्ष पहची तबाएले कुल ब्यास कती पाउंड भाग दुई टे लाई जोडे र कुल ब्यास 4 पाउंड भाग भाग भने यो 4 प्रतिशत्मा तबाएले कती रकम सापट्टी दिनू भाथियो र 5 प्रतिशत्मा कती रकम सापट्टी दिनू भाथियो आम बहास कती होंचा 2,20 ठीक एसको आदा त भयाल चाहिए 2,20 हाई यह 2,20 पने को पहिलो सोर्स रा दोस्रो सोर्स वट जोडेर टोटल एक बहासमा बने को बहास हो आई ता 2,20 रुपया अब यो प्रश्नलाइज सोल्व गरने यहटा effective method क्या होंचा जस्ते आंसर ओप्षेन सरु वेरनुस निया निर, हर आंसर ओप्षेन मात पाला है दुई दिवडा वैल्यू दिएकुस, तीन रा दुई जोडे रा 5,000, पाई, दुई रा तीन जोडे रा 5,000, 25,000, 4,000, 1,000, जोडे रा 5,000, तपाई के गरनोंस वंदारी, यो पहिलो एमाउ 4 नहीं निकालने आमले, सेकेंड माा 5, सो, 3,000, 4,000 निकालने वने एक दम सजिलो, दुई टा जिरो लाएक गाड़ देनुस, तीस गुणा चार गड़ने वने, 120 आउस यो, औनी 200,5 पास परसेंड निकालने वने, S लाएक गाड़ देनुस, 20 गुणा पास गरने वने, 100 आउ तो एसको मतलाव यह तपायको रायट आंसरो ओप्षन नमबर A और कोमा चेक गर्रा देखाये देन्चुमा यानिरो किन मिलना बनेरो 2000 को 4% निकालनोज और 3000 को 5% निकालनोज तो दुईडाज़ेरो काटदेनुस एसमा 20 गुणा 4 गरने वने 80 आनि 2020 काटदेनर Oczywiście स बुईडाज़ेरो सिमिलरली स मा पानी निकालनोज शकनोज भाई .. чेक गरनी पनी पार दना ियवटा ढलज़ेरो आप्षन को यूज गरने, पहलो को 4%, दोसरो को 5% निकालने, जुन मा मिलसा, तेसमा ठीक लगाउनुस, तेही तपाई को सही आप्षन हुनसा, अब कोई बनन सक्सा कि सर माननुस एक्जाम मा इसको पेपर आयाले, जाने रहा आंसर आप्षन ने दिया ना, गयाब कर दियो हरे अब होनात आओधन है परिकल पनाना हो, तर अपनी माननुस आई दियो हरे, तेसमा एक के गरने, बिना आंसर आप्षन यू कोईशन लाए, स्वाल गर देखाऊनुस, एती ने पास्ट, सबसे पेला क्रोस को निशान इसरी बनाऊनुस, ठीक, सेंटर मा लेकनुस तपाई य कोईशन मायलेगेशन लगाऊं दाहरी, प्रश्णमा बनीडाच, कि तबाएले 5000 को एक भाग 4 प्रतिशत ब्यास दर्मा हालनुबास, र और को भाग 5 प्रतिशत ब्यास दर्मा हालनुबास, या दिनुबास, तबाई के सूसनुस पंदाहरी, यदी हामले डूइते पार्ट लाइ, 4 प्रतिशत ब्यास दर्मा दियेको भागे यो पास लाइक्सिन बुल्लिया 犹नुश्त दुइटे पार्ट लाइ, तबाईले 4 प्रतिशत ब्यास दर्मा दियेको भागे, तबाई एक बरसमार टोटल इंठ्रेस्ट कती कमाँ वनूँँदे, 5000 को चार प्रतिशत दर् प्रतिशत ब्यास दर्मा दिएको बई के उन्धियो, सेम मा दिएको बई, सो तेती गेरा तबाएको ब्यास उन्धियो एक बर्सगो, 5000 गोणा 5 परसेंटेज, थीक, 2 डाइसे लाए तबाए या नेरो लेखनोंच, यो आए आमरो 5 परसेंटेज को दर्ले, ठीक, सो बुजनुम कोसरी सोस ने, 4 रा 5 परसेंटेज मा दिएको बई कती ब्यास उन्धियो, 5000 गोणा 5 परसेंटेज, थीक, येसरी लेखनोंच, अब एलिगेशन मेथड मा आमे की गर्शों, येसरी क्रोस मा घटाउंच, थूलो बट स्यानों गटाउंच, अब दूईसे रा दूईसे रा दू एसको पालो, एस मा ठुलो कुणच, डाइसे सो, 250 ओट और 220 घटाउंच, अब ये था बट्टी आयो 30, ये आमरा आयो रेशियो, थीक सो, 30 इस टूट्टी आयो राच, ये उनस प्रिंसिपल को रेशियो, या हिस्सा को, या भाग को रेशियो बने रा बुजिनुस, थीक, ए बहुगे भाई ना 5000, 3000 प्लस 2000 कदी बयाल सा, 5000, सक्क्यो, सो, अप्शन नम्बर, ये राइट आंसर हो, कतम, कस्त लागे तरीका, अब यो ना भन्नु आलाये तो, आम लाये तो, पहले देखिया हो थी ये वाला, अहा, तेस तो हुनी सक्दना, एकदम नया रो इन्नोबेटि और अगार्ट बढ़नो सकनोल जाएता, ओके, यो वीडियो मा यतिनी, होप इसमार डिसक्स करेगो, सपपे टेक्निक्स रो कोईशन सरू, तबाईले रामरसंगो बुजन बोएको वाला, रा तबाईला मन करेगो वाला, येदि यो वीडियो मन करेगो समने लाइक र शेर प